हेलो स्टूरेंट्स वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल डॉक्टर संजी और इन सिंद्बोर्ड लेक्चर सीरीज सेकेंड इर केमिस्ट्री चेप्टर नमबर टू बाइनरी कंपाउंड्स ओफ हाइड्रोजन में आज हम आइनिक हाइड्राइट को डिसकस करेंगे और हम पर मैं आप से चोके सीरी कमपाउंड में इसे स्टेंन्स न चाहिए तो जहरूर अपना फीड्बेग ऻनना देचेगा तो चले स्टार्ट करते हैं आइनिक हाइड्राइट को तो आयोनिक हाइड्राइट बेसिकली आपके पास उते हैं जो दो टाइब के element से मिलकर बनते हैं मतलब एक दो इसमें hydrogen जो के लाजमी है और दूसरा जो इसमें element होगा वो क्या होगा वो group 1A and group 2A के elements होगे बतलब क्या ionic hydrates are formed by the metal of group 1A and group 2A लेकिन group 2A के इंदर दो ऐसी element हैं जो except उनके बगेर उनके इलावा जिसमें beryllium and magnesium इन दो elements के इलावा बाकि जितने भी elements हैं group 1A के group 2A के जब वो hydrogen के साथ bond बनाएंगे और hydrogen के साथ bond बना के जब वो कोई compound बनाएंगे तो हम उनको क्या कहेंगे वो है ionic hydride और इसी के साथ अगर हम बात करें जिस तरह ionic hydride में एक जो group 1A है और group 2A है तो group 1A और 2A बहुत हार metals यह दोनों metals हैं तो हमारे पास क्या होगा कि जो भी compound बनेगा उसमें एक metal होगा और एक hydrogen होगा जो metal होगा वो electro positive होगा electro positive का क्या मतलब कि वो अपने उपर positive charge रखता होगा और वो positive charge क्यों रखेगा क्योंकि वो electron को loose करेगा और second जो element है that is hydrogen हो hydrogen किस तरह act करेगा वो electro negative act करेगा क्योंकि उसके उपर negative charge आएगा वो एक electron को gain करेगा जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि मैंने लिखा sodium hydride sodium hydride में na के उपर positive charge है hydrogen के उपर negative charge है जितने भी metals हों तमाम metals positive charge रखते है hydrogen positive भी रखता है negative भी रखता है वो depend करता है कि condition के उपर वो किसके साथ react कर रहा है इसके बाद अगर हम मजीद देखें आइनिक hydride के अंदर जो formula है वो दो है एक group A1A के लिए है और एक group 2A के लिए है तो आप देख सकते हैं M positive positive यहां plus है और यहां plus 1 प्लस 2 इसलिए है क्योंकि group 1A के उपर जो valency आती है that is plus 1 and group 2A के उपर जो valency आती है that is plus 2 इस वज़ा से यहां plus है और यहां पर plus 2 है तो यह दो formula है जो आपको याद रखने है MCQs point of view से भी और अपने medical college aptitude test की preparations के लिए भी इसी के साथ साथ यह जो charges आते हैं इनके उपर जो ions बनते हैं मतलब positive or negative charge आते हैं तो ions बनते हैं इसी के लिए ions बनके इनी ions बनने के वज़ा से इन compound में इसे ionic hydride का नाम दे दिया गया इसी के साथ साथ एक और इसका करेक्टर है कि यह salt-like करेक्टर रखते है salt की तरह के करेक्टर रखते हैं इसी लिए ionic hydride का एक दूसरा नाम है that is salt-like and saline hydride और यह आपके sinboard के exams में भी यह पुछा जाता है कि आप जो है वो saline hydride के उपन note लिखें या फिर आप आप आयोनिक hydride का दूसरा नाम बताएं तो यह यहाँ पे आपके पास short note के point of view से भी important है और MCQ's point of view से भी important है अब अगर हम preparation की तरफ आते हैं तो basically hydrogen जो आपके पास मौझूद है hydrogen के जो hydride मौझूद है ionic hydride मौझूद है इनको आप different तरीकों से prepare कर सकते हैं जैसे कि अगर आप hold alkali metal and alkaline earth metal मतलब जो group 1 and group 2 आपके पास मौझूद है इनको अगर आप react करें इनके उपर अगर आप पास करते है hydrogen gas ठीक है इनके उपर अगर आप hydrogen gas पास करते है in the presence of heat तो फिर क्या होगा कि वह hydride में convert हो जाएंगे कैसे हो जाएंगे आप देखें यहाँ पर आपके पास sodium है ये एक metal है और metal के साथ यह hydrogen gas है और hydrogen gas के बाद हमने कहा दिया उसे heat दी और 200 centigrade temperature दिया तो उसने क्या बना दिया sodium hydride इसी के तरीके से अगर जब आपने calcium calcium जो group 2A के element है group 2A के element calcium के साथ जब hydrogen gas ने react किया heat दी और 200 centigrade temperature दिया उसने क्या बनाए उसने बनाए calcium hydride तो ये preparation method है ये भी आप से पूछे जा सकते हैं आपके sinboard के exams में उसके बाद at last हमाते हैं properties की तरफ से properties क्या है ionic hydride की ये भी आप से सवाल पूछा जा सकता है तो जितने भी ionic hydride है वो colorless है उनका कोई color नहीं है non volatile है non volatile का मतलब होता है room temperature पर वो evaporate नहीं होंगे room temperature पर वो evaporate नहीं होंगे और वो salt like है नमक की तरह है तो वो solid state रखते हैं उनका melting point ज्यादा है और अगर हम बात करें next चीज़ वो क्या है कि वो stable है towards the heat हीट की तरफ वो ज्यादा stable है क्योंकि उनका melting point सोड़ा सा ज्यादा है और अगर हम बात करें इनकी stability की तो इनकी stability stability डिक्रीज होती है with increasing atomic masses अगर कोई एक atom है ठीक है अगर मैं बात करूं जैसे कि अगर हम group 1A की बात करते है तो group 1A के अंदर पहले आता है hydrogen, lithium, sodium, potassium तो अगर sodium जो है उसकी stability होगी वो ज्यादा होगी as compared to potassium की क्योंकि potassium का atomic mass ज्यादा है तो अगर potassium जो hydride बनाएगा उसकी stability होगी वो कम होगी क्योंकि उसका atomic mass ज्यादा है उसके बाद अगर मजीद देखें तो यह insoluble है organic solvent organic solvent का क्या मतलब होता है क्लोरो फार्म, ether वगरा या जितने भी थायल alcohol है इनके अंदर जब आप इनको add करेंगे तो यह इसके अंदर insoluble होंगे लेकिन जब अगर इनको water के अंदर soluble करेंगे तो यह soluble हो जाएंगे, dissolve हो जाएंगे, इसी के बाद एक और preparation बताए लिए कि हम इनको different दूसरे method से भी produce कर सकते है hydrogen को कैसे कर सकते ह कि हम hydrogen को react करें acid या alcohol के साथ, वैसे तो आपकी book के अंदर तकरीबन 4 example थी लेकिन यहाँ पे मैंने 3 लिखी हैं, तो वो क्या है कि आप देखें यहाँ पे यह sodium hydro है, जो आपके पास है, ठीक है, इसको जब water के साथ आपने react किया तो अब यह क्या करें, basically sodium hydro oxide और H2 बना रहें, मतलब यह थोड़ा सा उल्टा, उल्टा क्या है, मैंने इन preparation को इसमें इसलिए नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पर हम hydrogen gas बना रहें, हम यहाँ पे hydride नहीं बना रहें, मतलब जो hydride हमने उपर बनाए हैं, जैसे यहाँ पर हमने hydrogen gas यूज की थी और hydride बनाया था, यहाँ पर हम अब यह alcohol या acid के साथ जब react करोगे, तो वह आपको hydrogen produce करके देंगे, ठीक है, hydride नहीं, तो यह आपके पास एक hydride मौजूद है, उस hydride को आपने H2O के साथ react किया, अब H2O के साथ react किया, तो आपको पता है, H2O जो है, इसको अगर मैं तोड़ दू, तो इसके अंदर H और OH ह होता है, तो OH basically alcohol group होता है, तो hydride नहीं जब H2O के साथ react किया, तो इसने sodium hydroxide and H2 बनाए, तो आपके पास यहां क्या मिल गया, यह आपके पास hydrogen मिल गया, उसके बाद जब इसी sodium hydride मौजूद है, इसने लिए किया acid के साथ, तो इसने क्या पनाया, sodium chloride plus hydrogen के, उसके साथ अगर हम बात करें, यहां पर calcium hydride की, तो इसने जब water के साथ react किया, तो आपके पास यहां पर यह different compounds मना कर दे दिया, इसके बाद जो एक बहुत important point है, वो यह है कि अगर इन reactions को अगर हम देखते हैं, तो यह reactions basically hydride जो हमारे पास group 1 के मौजूद हैं, जिसे हम alkali metal कहते हैं, जितने भी group 1A के hydride हैं, उनके साथ यह reaction vigorous होता है, मतलब भरपूर होता है, सही तरीके से जल्दी हो जाता है, ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें group 2A की, तो group 2A के साथ जो यह वाले reaction है, जिसमें हम hydrogen produce कर रहे हैं, hydrogen produce कर रहे हैं, तो वो group 2A के साथ उसकी जो reaction है, वो क्या होता है, वो moderate हो है, वो यह last वाला है, calcium hydride वाला, calcium hydride वाला, जो method है, यह use किया जाता है, hydrogen को prepare करने के लिए, तो I hope के इसके अदर मेने वो तमाम points के लिए कर दिये हैं, जो आपके book के page number 17 पर ionic hydride के topic में मौझूद हैं, इसके इलावा भी अगर आपको कोई सवाल पूछना हो, तो आप मेरे WhatsApp नमबर भी पूछ सकते हैं, मुझे मेरे मुझे comments भी कर सकते हैं, इसके साथ मुझे अपनी दौह में याद रखेएगा, thank you